Hey guys, welcome back to my channel. तो आज हम लोग बनाने वाले हैं paper cutout effect. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मेरे पास ये इमेज है एंड इस लेयर को हम डुप्लीकेट कर लेंगे। एंड नेक्स्ट हमें यहाँ पे इन दोनों लेयर के बीच में एक न्यू लेयर लेनी है एंड then इसको ऑफ कर लेंगे हम यहाँ पे। नेक्स्ट हमें इफेक्ट के लिए ब्रश टूल सेलेक्ट करना है एंड मैंने यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स डाउनलोड किए हुए हैं जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और यहाँ पे आपको पेपर इफेक्ट देखने को मिलेंगे इस टाइप के। आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इसमें बहुत सारे ऑप्शंस हैं। तो मैं यहाँ पे ये वाला डिज़ाइन यूज़ कर रही हूँ इसमें पेपर इफेक्ट के लिए। एंड यहाँ पे हम वाइट कलर सेलेक्ट करेंगे। नेक्स्ट हम इस लेयर को ऑन करके क्रिएट क्लिप मास्क कर देंगे एंड इमेज में जाकर एडजस्टमेंट में black and white. And again हम यहाँ पे एक न्यू लेयर लेंगे और क्रिएट क्लिप मास्क कर देंगे इसको और सेम इफेक्ट देंगे। अगेन हम न्यू लेयर लेकर इसको भी क्लिप मास्क कर देंगे और नीचे की ओर भी ऐसा वाइट इफेक्ट देंगे। इसको आप यहाँ पे कंट्रोल टी प्रेस करके अरेंज भी कर सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे ड्रॉप शेडो यूज़ करेंगे इसमें। तो सेम मैं यहाँ से copy layer copy layer style कर रही हूँ एंड ऊपर वाले में भी मैं सेम यहाँ पे पेस्ट कर रही हूँ। तो आपको सेम इफेक्ट आपको क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, आप यहाँ पे सिंपली कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। और अगर आप इस इफेक्ट को एडजस्ट करना चाहते हैं तो आप लेयर को सेलेक्ट करके सिंपली यहाँ पे एडजस्ट कर सकते हैं, रिसाइज कर सकते हैं। अगर आपको ये video अच्छी लगी हो तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं और अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो please subscribe my channel. Thank you for watching.